पूस्क्राइब करें हमारे यूट्यूब चनल साधना गोल्ड को और पाएं वीडियोस सबसे पहले बेल आइकन डबाना ना भूले जिसके घर में धन नहीं टिकता जिसके घर में पैसा रुपता नहीं है जिसके घर में पैसे की कमी है जो सोचता है मेरे घर में भी लक्ष्मी का बंडार भरा रहे तो एक बात कहूँ शाम बाबा को पान चड़ाना परारम कर दो सुबह जब जोत लो बाबा शाम की जब जोत लेने बैठो तो उस जोत के अंदर कुछ भी चड़ावो नचड़ावो एक पान पूरा बनावा बाबा को चड़ावा दो क्यों जोत में ही मेरे बाबा शाम परकट होते है बाबा शाम की जोत जो भक लेता है तो जोत में ही बाबा शाम का प्रादुर भाव होता है वही है जो कोई भक बाबा शाम को प्रशन मंद से होकर वो पांच चढ़ाता है मैं सच कहता हूँ आप 21 दिन, 25 दिन, 27 दिन चढ़ा के देख लो एक बार एक काम करो 27 दिन का प्रियोग करो लेकिन यहां रखना जोत में गाई का घी ही लेना एक आसम पर बैठ जाना बाबाशाम की जोत लेना और जोत के बाद प्रणाम करके शंकल लेके प्रणाम करके वो पान बाबा की जोत में चड़ा देना और उपर घी और उपर से तोड़ा चड़ा देना फिर आरती कर देना आरती से पहले एक काम करना है तीन श्याम चालिशा और एक हन्वान चालिशा का पाट करना जिसे हैं ना आश्ट सी दिनव निदिके दाता ऐसे बर दीन जाने की माता जैसी रिशाम जैसी रिशाम खाटू वले बाबा जैसी रिशाम जो प्रभु प्रेमी जो शाम प्रेमी बाबा शाम को पान चड़ाता है बाबा उसे घर में हमेशा लक्ष्मी के भंडार भरे रखता है महारा जी पान का और लक्ष्मी का क्या नियात है पान में लक्ष्मी का निवास हो गया पान के मूल भाग में लक्ष्मी का निवास बताया गया है और पान के तने में कामदेव का निवास बताया गया और पान के आगे और पिछे के बाग में दरिद दरता का निवास बताया गया आप देखना कभी पान वाला जो पान बनाता तो पान को आगे पीछे दोनें से काड़ता है लेकिन भगवार नारेने आश्रिवाद या दर्धरता से कहा कि जो पान मेरी पूझाँ में चड़ जाए उसमें तुझे इस्तان नहीं मिलेगा तो जो पान पूझाँ में चड़ जाता है उसमें कभी दर्धरता नहीं आती कि पान स्वाइम परमात्मा का प्रशाद है पान जो व्यक्ति पान खातर बाबा शाम को पान चड़ाता है मेरे शाम बाबा सभी प्रकार से खजाने बढ़े रखते हैं साथ ही साथ ही उसके जिवन में हमेशा लक्षमी की किरपा बनी रहती है उसके घर में लक्षमी कि कभी कभी नहीं आती है